बिस्मिल्लाहरमान रहीम मेरा नाम है जितल्हाममूत और आज की जो हमारी वीडियो है वो एक बहुत ही यूसफुल फर्मूला से रिलेटिड है and that formula is called match formula अब ये भी हो सकता था कि मैं आपको direct ही index match formula सिखाता लेकिन उसमें ये difficulty थी कि अगर आपको match formula ही की basic understanding नहीं है या index formula की basic understanding नहीं है तो it's very difficult for you to understand index match formula और index match formula one or the debt formula जो के आज रिल बहुत जादा demanding है तो एक तो यह कुछ रटाम आ लिए जाए तो वो मैं समिच्टों को इतना अच्छा या बेतर तरीका नहीं है तो बेतर या अच्छा तरीका क्या है कि हम index को लादा समझें और match को लादा समझें और जो आजशी वीडियो है वो match formula से related है बड़ा simple सा formula है just like कि मेरे पास एक record मजूद है database मजूद है और इसके अंदर implies के name आ रहे हैं उनका department आ रहा है उनकी salary आ रही है अब यह जो implies के name है इसमें अगर आप देखें हमजा खान वो इस array के अंदर यह array पूरी यूँ है ठीक होगे जी यहां से start हो रही है और यहां तक है यह पूरी array अब इसमें अगर मैं सिर्फ name की column में देखूं तो name इस array में first row में लिखा वाए उसमान है में second row में लिखा वाए थर्ड रो में अब्दर राजिक लिखा वाए फूर्थ में हमजा खान लिखा वाए और five पे शराज गोंदर, six पे मस्तान हान, seven पे शहाब शोकट और eight पे माजर रदा अब मैं यह चाहता हूं कि मुझे formula की मदद से idea हो कि मैं कोई भी नाम लिखूं कोई भी नाम तो मुझे formula बता है कि यह इस column के अंदर यह जो name है यह किस number पे, किस row number पे आ रहा है तो उसका पड़ा सान सा त्रीक है कि as equal to m a t c h और ब्रैक्टिटो किया जी मैंने open अब वो कह रहा है कि किस value को दिखना है, look up value क्या है, look up value है basically हमजा खान क्यों और name भी हो सकता है, आपके case में क्यों और name हो सकता है, और current case में भी क्यों और हो सकता है, तो अब वो कह रहा है क look up array कौन सी है, अब look up array basically ये है सारी की सारी, look up array name से लेकर नीचे माध रजा तक, अब कॉमा किया तो कह रहा है कि आपको less than one or greater than one चाहिए या exact में चाहिए, तो basically मुझे exact information चाहिए कि हमजा खान किस number पे इस पूरी की पूरी array में उसका जो है basically इस पूरे column के अंदर उसका ज इस डेटाबेस है तो चोथे नमबर पे आ रहा है, लेकिन same ये चीज़ जब मैं exact match करूंगा, तो मैं क्या करूंगा, keyboard से down press किया, tap की बटन दबाऊंगा तो exact match automatically आजएगा, या मैं zero लिकूंगा तब भी आजएगा, तो मैं tap की बटन दबा रहा हूं, मैं enter कर रहा हूं, तो जो इसका row number बनता है, वो four बनता है, same अगर मैं लिखता हूं, जी माज रज़ा, तो माज रज़ा का basically eight है, आप लोंगे इसानी के लिए मैंने आप नमर भी की वी है, तो ये, अब मैं नाम चेंज़ अर्दे आ रहा हूं तो वो automatically formula मुझे बताई जा रहा है कि इस array के अंदर जो respective name है, वो उसकी numbering क्या बनती है, अब अगर मैं लैट्पोस में जो कोई ऐसा नाम लिखता हूं जो कि इस array के अंदर नहीं आ रहा, just like ashmalmir, तो अब देखें कि उसने note applicable कर दिया, तो इसका बेतरी तरीका ही होता है कि जब भी formula यूज़ करें, we look up हो गया, या इस तरह कर और tab button press करेंगे, तो formula automatically start हो जएगा, यह तमाम values, comma, अगर नहीं match करता है, तो आप लिख दो, not found, not found, लिखा आ गया, frame मैं लाइक मजम्मी लिखता हूं, तो मजम्मी लिखता हूं जटा के अंदर basically नहीं है, लेकिन मैं लिखता हूं शिराज गंदल, तो शिराज गंदल basically इस data के अंदर ही मजूद है, और शिराज गंदल का जो है basically रेफरेंस जो बनता है, जो row number बनता है, वो five बनता है, जो formula ने automatically पता दिया, अब जारतर जो के नाम है log इस उसकाते हैं, तो वो normally column के लिखते हैं, तो यह सिर्फ column पे नहीं वर्क करता है, यह यह जो salary है, वो उसका के number बन रहे है, जो पहले, पहले जो column name है, वो name से related है, इस array के अंदर, इस पूरी array के अंदर, जो name है, उसकी numbering one बनती है, और department की two बनती है, और salary की three बनती है, लेकिन मैं चाहता हूँ कि यह मुझे match का function खुद automatically लिखता है, तो मैं करूँगा, जिए इस प्रेस किया, तो formula पूरा लिखना की जरुद भी नी पड़ी, formula लग भी गिया, bracket भी open होगी, then वो पूछटा है, lookup value, तो lookup value है salary, comma, lookup array के है, lookup array के है, basically मेरी name से लेकर salary तक है, तो name से लेकर, जब मैं salary तक करूँगा, तो automatically salary, basically कित्री का प्यार है, थर्ड नमर पे, comma, keyboard प्रेस किया, और जब exact match लिखा रहा है, तो basic मैं 0 लिखूई या tab प्रेस करते हूं, तो बात A की है, अब मैं enter करूँगा, तो formula अपला हो चुक है, और salary जो है, इस array में थर्ड नमबर पे आ रही है, अगर मैं यह जो यह array देखूँ, तो वो थर्ड नमबर पे आ रही है, ज salary के जो हम लोगों ने array दी, तो salary basically थर्ड नमबर पे आ रही थी, अब यह by doing this formula, अगर आप इसको यूज करते हैं, तो आप कहते हैं, शायद हो सता कि आपको लगए किस ख़तों परपल्स, शायद बहुत मुश्किल है कि किसी जिगह पर आपको यूज पर यूज पड़े, ल वो उसकी limitation को overcome करने के लिए हमें index match को use करना पड़ता है, index match को use करने के लिए हमें match समझना पड़ेगा, index समझना पड़ेगा, current video थी, वो basically हमारी थी match formula से related, इंचाला जो next video होगी, वो हमारी index formula से related होगी, then हम index match को समझेंगे, और अपनी जिंदगी को असान करेंगे, इस तर कर सकता है, बहुत बहुत शुक्रिया